नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको strawberry ke podhe दिखा रहा हूँ। फरवरी लास्ट तक आप इन पौधों को नर्सरी से ख़रीद सकते हैं। ये पौधे हमें तीस से चालीस रुपए में मिल जाते हैं। इन पौधों को जब हम लगा लेते हैं तो इनकी बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो जाती है। इनकी अधिक केयर नहीं करनी पड़ती। एक बार जब हम ये पौधा लगा लेते हैं तो ये पौधा तीन साल तक रह सकता है। उसके बाद ये पौधा सूख जाता है। और आप इन पौधों को डिवाइड करके भी लगा सकते हैं। एक ही पौधे से बहुत सारे पौधे भी बना सकते हैं। स्ट्रॉबेरी के एक हेल्दी पौधे से दो सौ से पाँच सौ ग्राम स्ट्रॉबेरी हार्वेस्ट की जा सकती है। स्ट्रॉबेरी के इन पौधों की जड़ें गहरी जाती हैं, इसलिए आप इनको जब गमले में लगाते हैं तो कम से कम दस से बारह इंची साइज के गमले में आप इनको लगाइए। मैंने इनके दो पौधे नीचे ज़मीन में लगा दिए हैं। ज़मीन में लगाने पर इनकी ग्रोथ भी अच्छी होगी और इनकी रूट्स को फैलने की जगह भी मिल जाएगी। यदि आप भी ये पौधे लगाना चाहते हैं तो फरवरी लास्ट तक आप इन पौधों को ज़रूर लगा लीजिए। उसके बाद ये पौधे हमें नहीं मिलेंगे। एक बार जब आप इनके पौधे ले आओगे तो आप इनको डिवाइड करके भी इनके कई पौधे तैयार कर सकते हैं। इन पौधों के जो भी पत्ते नीचे ज़मीन में टच हो जाते हैं वे पीले होकर सूख जाते हैं। आप इन पौधों में मल्चिंग ज़रूर करें। मल्चिंग करने से इनके पत्ते भी नहीं सूखेंगे और जो इनमें फ्रूटिंग होगी वो भी हेल्दी रहेगी। पहाड़ी क्षेत्रों में ये फसल पहले बोई जाती थी, मगर अब मैदानी क्षेत्रों में भी इस फसल का उत्पादन बड़े पैमाने पर लिया जाता है। इन पौधों की अच्छी पैदावार के लिए बीस डिग्री से तीस डिग्री तक तापमान अच्छा रहता है। हम अपने घर पर भी strawberry ke podhe लगा सकते हैं। इनको आप गमले में लगाते हैं तो बड़े साइज के गमले ले लीजिए, और यदि आप इनको नीचे ज़मीन में लगा लेते हैं तो और भी इनकी अच्छी ग्रोथ हो जाएगी। और ज़मीन में लगाने पर इनके पौधे जल्दी ही फैल जाते हैं और नए नए पौधे बन जाते हैं। आप इन पौधों को डिवाइड करके अलग अलग जगह लगा सकते हैं। तीस डिग्री से पैंतीस डिग्री सेल्सियस तक के तापमान तक इन पौधों को आप डायरेक्ट सनलाइट वाली लोकेशन में लगा सकते हैं। उसके बाद जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है तो ये पौधे सूखने लगते हैं। यदि आपको ये पौधे अगले साल के लिए बचाने हैं तो आप इन पौधों को छायादार लोकेशन में रख दें। मैंने ये दोनों पौधे नीचे ज़मीन में लगा दिए हैं और मार्च तक इन पौधों में नए नए छोटे छोटे पौधे निकल आएंगे और मैं उन पौधों को डिवाइड करके गमले में लगाने वाला हूँ। नीचे ज़मीन में टच होने से इनके पत्ते और फ्रूट इस प्रकार पीले होकर गिर जाते हैं, इसलिए इन पौधों में मल्चिंग करना बहुत ही ज़रूरी होता है।
इन पौधों की अच्छी देखभाल के लिए मैं आपको कुछ ज़रूरी बातें बताता हूँ। पहले मैं इसकी वाटरिंग का जिक्र करूँगा। यदि आप इन पौधों में पानी हर रोज़ डालते हैं तो इनकी अच्छी ग्रोथ होगी। ये पौधे कभी भी ओवर वाटरिंग से नहीं सूखते हैं। यदि आप इस पौधे को जल्दी फैलाना चाहते हैं तो इस पौधे के चारों तरफ कोई भी खरपतवार नहीं उगना चाहिए। जो भी खरपतवार या घास इसके चारों तरफ उग जाता है तो आप उसको तुरंत निकाल दें। इस प्रकार इसका मल्टीप्लिकेशन भी फास्ट होगा और इसकी अच्छी ग्रोथ होती रहेगी और अधिक से अधिक फ्रूटिंग भी इस पौधे में होगी। स्ट्रॉबेरी के पौधों की मिट्टी तैयार करते हैं तो आप उसकी मिट्टी को एसिडिक बनाएं। इसके लिए आप मिट्टी में राइस हस्क मिला सकते हैं। केमिकल फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल इन पौधों में कभी नहीं करना चाहिए। हम इन पौधों में ऑर्गेनिक किचन वेस्ट कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट का इस्तेमाल करते हैं तो इनकी अच्छी ग्रोथ होगी और ये पौधे भी हेल्दी रहेंगे। आप भी अपने garden में स्ट्रॉबेरी के इन पौधों को ज़रूर ऐड कीजिए। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.